नमस्कार जयभीम दोस्तों, आप देख रहे हैं इतनी टेस्टी जलेबी हमारी शकरकंद की कैसे बनती है। तो चलो देखते हैं हम लोग आगे की हमने कैसे बनाई है टेस्टी टेस्टी जलेबी। तो ये जो शकरकंद है इसे मैंने अच्छे से पहले छील लिया और छीलने के बाद में ही हमें इसे उबालना है, क्योंकि अगर हम लोग बिना छीले अगर उबाल लेते हैं तो बाद में फिर हमें छीलना होता है और अच्छे से पूरे छिलके नहीं निकल पाते हैं, इसलिए मैं पहले ही छील ले रही हूँ और बहुत अच्छी लगती है दोस्तों, इतनी सॉफ्ट सॉफ्ट बनती है। तो चलिए देखते हैं हम लोग कि आगे की प्रोसेस हम लोग कैसे करने वाले हैं और क्या-क्या हमें इसमें मिलाना है। तो ये मेरे पूरे शकरकंद छील कर मैंने रख लिए हैं। साथ में हमें लगेगा एक कटोरी मैदा, एक कटोरी है हमारी शक्कर, साथ में थोड़ा सा हमें जलेबी वाला कलर है हमारा वाला, और स्वाद के अनुसार, स्वाद के अनुसार तो नहीं कह सकते हैं, थोड़ा सा नमक हमें डालना है। और एक हमारी है दूध की पन्नी से हम लोग बनाने वाले हैं जलेबी, और बहुत जल्दी और बहुत अच्छी बन जाती है। हम अब आगे देखते हैं हम लोग की शक्कर को हमें थोड़ा बारीक पीस लेना है, पेस्ट बना लेना है मतलब, और शकरकंद को हमें उबाल लेना है। तो इसे उबालने के लिए लगभग हमें 10 मिनट लगेगा और हमारे शकरकंद उबल जाएंगे। उबलने के बाद में हमें इसे ठंडा कर लेना है और छोटे-छोटे टुकड़े काट कर मिक्सर की जाल, जार में इसका पेस्ट बना लेंगे हम लोग, क्योंकि जलेबी हमें बनाना है इसलिए हमें थोड़ा बारीक पेस्ट करना होगा। तो आप ये देख पा रहे होंगे कि मेरा अच्छे से पेस्ट हो चुका है, लेकिन कभी-कभी जब हम लोग पेस्ट बनाते हैं तो उसमें थोड़ी सी गुठली टाइप की आ जाती है। तो हमें जलेबी बनाना है इसलिए हमें इसमें की गुठली को थोड़ा सा बाहर निकालना पड़ेगा। तो आप ये देख पा रहे होंगे कि मैं थोड़ा हाथ से अच्छे से मिक्स करके देख रही हूँ कि कहीं गुठली न बची हो, नहीं तो फिर हमारी जलेबी बनाने में थोड़ी सी दिक्कत जाएगी। तो ये मेरी छोटी-छोटी गुठलियाँ हैं जो मैं निकाल ले रही हूँ और अच्छे से इसे हमें मिक्स करना है। तो अब हम देखते हैं इसमें कि जो मेरी शक्कर पीसी हुई है इसे हमें डालना है। तो थोड़ी-थोड़ी डालना है क्योंकि कभी-कभी कम ज़्यादा हो जाती है, और मैं तो मतलब मेरा परफेक्ट नाप वैसे होता नहीं है, अनुमान से ही मैं कोई भी डिश बनाती हूँ, लेकिन आज मैं आप लोगों को पूरे नाप के साथ में बता रही हूँ। तो मैंने हल्का सा थोड़ा सा नमक ले लिया है, साथ में मेरी एक कटोरी शक्कर है लेकिन और एक ही कटोरी मैंने मैदा लिया है, लेकिन मैदा हमें एक कटोरी नहीं डालना होगा, थोड़ा कम ही डालना पड़ेगा। मतलब एक कटोरी मैदा लिया है तो हमें तीन भाग मैदा डालना है, क्योंकि अगर ज़्यादा डालेंगे तो फिर वो हमारी जलेबी सॉफ्ट नहीं बनेगी, इसलिए हमें तीन भाग मैदा लेना है। तो आप ये देख पा रहे होंगे कि मैं मैदा डाल रही हूँ और इसका अच्छे से पेस्ट बना रही हूँ, क्योंकि बहुत अच्छे से इसे फेंटना है, क्योंकि हमने जो मिक्सर के जार में जो शकरकंद का पेस्ट बनाया था वो अच्छे से फेंटा तो गया है, लेकिन जो हमें शक्कर और मैदा जो हमें मिक्स करना है उसे भी हमें बहुत अच्छे से सॉफ्ट और अच्छे से फेंट लेना है ताकि हमारी जलेबी सॉफ्ट सॉफ्ट बन पाए। तो आप ये देख पा रहे होंगे कि मैं अच्छे से इसे फेंट रही हूँ, लेकिन थोड़ा सा इसमें गाढ़ापन है, हमारी जलेबी इसमें नहीं बन पाएगी। इसमें मैंने थोड़ा हल्का सा कलर डाल दिया है और कलर के बाद में जब हमारा पेस्ट गाढ़ा है तो इसमें थोड़ा हल्का सा पानी डालकर हम लोग इसे और सॉफ्ट कर लेंगे और थोड़ा सा पतला कर लेंगे ताकि हमारी जलेबी बहुत अच्छे से बन पाए। तो आप ये देख पा रहे होंगे कि मेरा पेस्ट अच्छे से रेडी हो रहा है और उसमें थोड़ा हल्का हल्का पानी डालना है हमें, ज़्यादा इसमें पानी के साथ में हम लोग पानी न डालकर हम लोग दूध भी डाल सकते हैं, जिससे हमारा पेस्ट बहुत अच्छा बन पाए। तो आप ये देख पा रहे होंगे कि मेरा पेस्ट बनकर रेडी हो चुका है। तो मतलब इस प्रकार से हमें पेस्ट बनाना है और बहुत अच्छा पेस्ट दिख रहा है दोस्तों। और इसकी जलेबी भी ऐसे ही बनने वाली है जो कि आप लोगों ने आगे देखी। और देखिए आप ये जब हमारा पेस्ट बन गया है और जब हमारी पूरी पन्नी भी कंप्लीट है तो ये मैंने एक तरफ से अच्छे से काट कर इसे धुल लिया है। और ये मैंने दूध की ही पन्नी क्यों ली, क्योंकि ये इसमें चिकनाहट ज़्यादा होती है, इसलिए हमें तेल वगैरह कुछ लगाने की ज़रूरत नहीं है। और जो हमारा पेस्ट है वो इसमें चिपकेगा नहीं, इसलिए मैंने पन्नी ली है। और बहुत अच्छे से मैंने इसे चम्मच से भर दिया और भरने के बाद में रबड़ बैंड से इसे पैक कर दिया है। अब ये छोटा सा जो हमारा कोना है इसे हम लोग कैंची से थोड़ा हल्का सा काट लेंगे और जितनी मोटी हमें जलेबी बनाना है उतना ही बड़ा हमें गड्ढा करना है। तो इस प्रकार से मेरी पूरी जलेबी बनकर रेडी हो चुकी है दोस्तों। अगर आप लोगों को ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करना दोस्तों, और एक बार बनाकर ज़रूर देखना। वैसे हम लोग shakarkand ki puri हम लोग बनाते हैं जो कि वो भी बहुत सॉफ्ट लगती है, बस उसी प्रकार से जलेबी भी बनती है। Thank you.